Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले विप्रो के शेयर्स के बारे में। एंड इनफैक्ट आप लोग देख सकते हैं विप्रो क्या ही धमाल मचाई हुई है मार्केट में। यहाँ पे 3.43% तक ऊपर जाते हुए दिखी है। एंड इनफैक्ट आज के दिन बात करें तो हाई भी लगाते हुए दिख चुकी है 501, जो बहुत कोई का डाउट था कि कब तक में ये 500 जाते हुए दिखेगी। जाओ देख लो, आज हाई मार दी ना, तो यहाँ पे अच्छी खासी हाई मारते हुए दिखी है और जल्दी ही आपको विप्रो और भी ऊपर जाएगी। बट उससे पहले दो तीन रेसिस्टेंस आपको याद रखना है और आपको ये भी याद रखना है कि इधर उधर कहीं पे तो रेड कलर का बटन होगा, तो प्लीज पहले जाके चैनल सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे अगर बात करें विप्रो के आगे में, तो विप्रो के यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी जिस लेवल पे तेजी बनी है, एक अच्छी खासी तेजी हमें आज के दिन देखने को मिली है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग फोकस करें तो एक डायरेक्टली एक अपर ट्रेंड को फॉलो करते हुए दिखा और यहाँ से जो जंप मिली वो एक अच्छी जंप रही मार्केट के लिए। तो यहाँ पे हमें दो तीन चीज फोकस करना है जहाँ पे हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस बन जाता है। देखिए पहले तो हम लोग का ये सबसे स्ट्रॉन्ग मतलब रेसिस्टेंस के एरिया में बन रहा था, बट अभी यही चीज हमारे लिए बन चुका है स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है हमारे लिए। यहाँ पे देख सकते हैं ये सबसे पहले मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। एंड इनफैक्ट 5 डेज पे मैं अच्छे से दिखाऊं तो जस्ट आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सबसे पहले स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस बना है एंड सेकंड आपका स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस बनता है ये एरिया। तो ये जो आपके इसके मिडिल टू अभी तक का इसका जो जोन है उसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बोलेंगे। ऑप्शन ट्रेडिंग वाले बहुत ही ज़्यादा केयरफुल होकर ये बात सुनिएगा। तो आपका ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है एंड अभी अगर आप बाइंग करते हो, अगर इस पॉइंट पे भी आप बाइंग करते हो तो शेयर चांसेस रख रही है कि 510 तक जाते हुए अब दिखेगी। अब ऐसा क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे भी रीजन है। यहाँ पे सबसे पहले मैं होल्डिंग्स की साइड दिखा दूं तो होल्डिंग्स कितने होते हुए दिखी 42.18%, ठीक ठाक होल्डिंग्स है, मतलब ठीक ठाक नहीं अच्छी खासी होल्डिंग्स बोलूंगा। अगर इतनी ज्यादा ऊपर जा रही है और सब पर भी इतने होल्डिंग्स बन रहा है तो एक बेस्ट होल्डिंग्स मेरे नजर में है। अब अगर आईटी स्टॉक के साइड बात करें, आईटी स्टॉक क्या, अब आईटी इंडेक्स के साइड बात करें तो देख सकते हैं आईटी इंडेक्स में एक गजब का लेवल का फ्लो देखने को मिला है। यहां पे मैं आप लोगों को कुछ कंपैरिजन दिखाना चाहूंगा तो आप यहां पे ध्यान दे सकते हो कि एक अलग लेवल पे आईटी इंडेक्स मेंटेन करते हुए दिखी, एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है ये कुछ मंथ से। और ये यहां से ट्रेंड आप देख सकते हैं, ट्रेंड पूरा का पूरा चेंज होते हुए दिखा, अपर ट्रेंड को बहुत प्यारे तरीके से फॉलो करते गए, देन यहां पे डाउन आई अपर डाउन देते हुए फिर उसके बाद एक अच्छा रेसिस्टेंस मेंटेन, रेसिस्टेंस सपोर्ट मेंटेन करते हुए एक अच्छे तरीके से तेजी। अभी जिस तरीके से भागी है वो बहुत ही अच्छे तरीके से भागी है। एंड इस चार्ट पैटर्न को अगर हम लोग फोकस करें, क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूं ये चीज क्योंकि आईटी इंडेक्स भागेगी तो आईटी स्टॉक भागेगी, आईटी स्टॉक भागेगी तो आईटी इंडेक्स भागेगी, ये वाइस वर्सा है, आपको ये चीज समझना पड़ेगा। एंड अगर ये अभी के टाइम में ये थ्री थर्टी नाइन थाउजेंड तक जाती है, जैसे ही ये थर्टी नाइन थाउजेंड यहाँ का एरिया, जस्ट वेट मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, या तो यहाँ पे 39,000 का एरिया है, आप मेरे माउस के कर्सर पे ध्यान दीजिएगा। तो जैसे ही ये 39,000 का, क्योंकि आप देख सकते हैं हमेशा जब भी जंप मिला है, ब्रेकआउट के बाद जंप मिला है, यहाँ पे देख सकते हैं ब्रेकआउट होते हुए फिर से जंप मिला, तो ये पूरा का पूरा ये चीज बता रही कि यहाँ से आपको ब्रेकआउट मिल, मिलेगा गाइस। तो आप इसके लिए तैयार रहना, यहाँ से मतलब ब्रेकआउट तो मिल चुका है, अब ये जाएगा 39,000 पे। 39,000 पे जैसे ही ये रीच करते हुए दिखेगा, वहां से थोड़ा सा ऊपर में भी हो सके, मे भी हो सके, क्योंकि मैं 39,000 तक बता रहा हूं, बट उसके बाद भी जा सकती है, 40,000 तक जा सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। बट अगर वहां तक पहुंचती है तो वहां से थोड़ा अगर तेजी बनाती है तो उसके बाद आपको थोड़ा सा डाउन आते हुए दिखेगी फिर से मार्केट में। या तो आपको 40,000 तक जाएगी तब आपका ये एरिया फिर से आ जाएगी, मतलब ये आपको कुछ 39,300 तक फिर से आते हुए दिखेगा और 40,000 जाती है तो अगर 39,000 में ही जाती है तो आपको लगभग लगभग 3,800 से 700 के, सॉरी सॉरी मैं कंफ्यूज हो गया, 37,000 तक आते हुए दिखेगी। मैं क्या ही बोल रहा हूँ, गलती बोल दिया यार। 38,700 तक के बीच में आते हुए आपको दिखेगी। सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, बट कोई ना। यहाँ पे आपको उतना तक 300 पॉइंट्स आप, आप और समझ लो कम होते हुए दिख सकता है। 40,000 तक जाएगी तो 400 पॉइंट्स कम होते हुए आपको दिख सकता है। ऐसा एग्जामिन किया जा रहा है क्योंकि ये सारे डेटा के अकॉर्डिंग यही चीज बताया जा रहा है, मतलब ये सारे डेटा यही चीज बता रही है। और अभी ट्रेंड अच्छा खासा पकड़ी हुई है। और आपका सपोर्ट, अगर आप IT sector से सपोर्ट देखना चाहते हो तो आपका मेजर सपोर्ट अभी यही बन रहा है 36,000 पे आपका मेजर सपोर्ट एरिया बन रहा है, तो आपको यहाँ पे फोकस रखना है। बट ये तो बात की बात होगी, बट आप लोग को क्या फोकस रखना है। अब यहाँ पे तो विप्रो भाग रही है, अभी भाग रही है, अच्छा खासा भागेगी, तो 510 का आपका टारगेट बन रहा है। एंड सपोर्ट अपना मत भूलिएगा, सपोर्ट का जोन ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन है आप लोग के लिए। और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए फॉर माय लेटेस्ट अपडेट. और कुछ भी डाउट तो आप comment करके पूछ सकते हैं। इनफैक्ट मेरा एक और अकाउंट है Instagram पे, फाइनेंस का फंडा, तो आप इधर भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे भी बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आते रहती है, तो please go and follow this account. Thank you, have a nice day guys.